है गाइज वालकम बैक टू एन अधर क्लैस्ट ओफ क्लैस्ट वीडियो आप मिस्टराइब स्पिकिंग और आज मैं आपको बताने वाला हूं वार के बारे में वार अटेक्स के बारे में अच्छुली टीस टैन इलेवर एंट्वेल उसके पहले मैं बताने नहीं चाहता हूं क जाएंट इवेंट में बहुत ही कम टैम बाकिये तो आप अपना जाएंट इवन कंप्लेट कर दिये और कर दीजिए और 600 एक्समेंट के साथ आप बिल्डिंग बुक भी आपको मिल सकती है मेरी जाएंट इवेंट आजी कंप्लीट हुए और मुझे 600 एक्समेंट मिला है जि जो पिसली बहुत हुई थी इस धी एच 12 एस दिए 11 अश्य क्रेंट मेंबर उसने बहुत ही अच्छी तरह के से अटेक किया था तो उसने बेस रीड करने के बाद पिए त्ट इलेवन है जो पूरा मैक से विजाँ वाल्स उसने जाएंट वीच एंड बालर अटेक किया है व स्टार्टिंग में उसने सारे जाइंट स्ट्रेड कर दिए और उसके बाद उसने पीछे बॉलर्स प्राइड कर दिया बीसमें से उसने मशीन जाने दिया पीछे क्वीन एन गार्डन जान दिया दिख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से वह साइलेंटी अपने like clear कर रहा है वहर के लिए एक एरज तोड़ने के बाद मशीन अभी वॉल्स थोड़ीय और सारे के सारे को स्पेस कर अंदर जाने के लिए स्पेस कर यह अब उसने सार्टी में रेट इस्तमाल कर दिये जिससे सारे के सारे बॉलर्स वीच और जो मशिन्स जाएंट्स है तो अंदर आज गई है वाल्स तूड वाल्स तूड़ गई है तो अभी क्लाइन के सल के एनेमी सारे के सारे मर गई है पॉजन स्पेल से गार्डान के स्विल आमेन एबिलेटी यूज़ कर दिये यह उसने दूसरी डेट स्पेल यूज़ किये और आधिंग यहां पर वह अब जंप स्पेल यूज़ करेगा यह यह वैल यूज़ किये हील और गार्डन को सेव करने के लिए यहां पर स्केलेटन आर्मी है जो विच बना ओह तो सारे वीच गई वाट उसने अभी पेशन्स रखा कि उसके पास अभी टाइम है और जंप स्पेल भी है सो उसने साथी से बेस पूरा क्लियर कहिया है थ्री स्टार के साथ माज या ने यह बेस को कंप्लीट किया है क्लिण के अब यह यह वह यूज करेगा धुटी लेवल के क्वीन की अब यूस अभी यूस के दिए है और लिगन से अभी वीच बाकी है अब चान्तों हो वीच के कितनी बड़ी ताकत है उसकी स्केलेटन आराम से डेमेज कर सकते उर उसकी स्पीड भी बहुत है तो बहुत सारी वीच भागी आई तिंग चार शे साथ वीच भागी है और उसके श्केलेटन जो वो डैवलब करती है डैवलब करती है तो माजय के थ्री स्टार वीध अन्यू टूप्स जायंट वीच एन्ड बोलर विध क्लैन के सल जायंट एन्ड बोलर्स तो अपनी यूस क अगर आपके ठीएच एलेवन है तो नेक्स अटेक आता है माजया वारियर का जो ठीएच एलेवन ही है तो वह यूज़ करता है तो इस वह पूरा बेस क्लियर करता है पहले यहां पर उसने बोलर्स किये उसके बाद पीछे उसने वीच रखी यहां से कि उसने स्टाट किया है कि मसीन ने वाल तोड़कर स्पेस कर दिये बॉलर्स और हिलर्स के लिए आमिन बॉलर्स एंड क्वीन और हिलर्स के लिए उपर से जो एनिमी स्टूब से जो बाहर आ चुक है और पोईजन से वह सारे के सारे गए सो बीच में जम स्टूब के यूज करने के बाद राइट साट उसने रेज स्टूब यूज के जो बॉलर्स को रेज में ले आ गए क्विन की अबिलिटी अभी उसने यूज में कहिए है तो उसने पूरे सांधी से बेस को क्लियर कर चुका है विद थ्री स्टार क्विन की अब वह यूज करेगा विद आणि ताम पैन तो इस वेरी इस ली थी स्टार एस न्यू बेस और एस न्यू टूप्स विद एस थी एच लेवन बॉलर्स हीलर्स और विच तो आज जम थर्ड अटे पे जाते है रॉक का जो नंबर ट्वैल पे है बट उसने फोर्थ पैटक किया है एस थी एच इलेवन आई तिंक ही इस रस्वेस बट यूज फर्स जो माजा ने यूज अटक किया था जाएंट विचीज एंड बॉलर्स तो आज का थर्ड नमर पे आता है यह रॉक का पहले पूरे जाइंट उन्यू इस प्रेड कर दो उसके पीचे सारे बॉलर्स और उसक पीचे मसीन उसे ड्रॉप कर दिया है रूज रेड स्पेल फर रेड्स तो आल ट्रूप्स पोईजन डाल दिये अब जो बालून बाहर आ गये इस बाजू यहां पर ड्रेगन बार गा बहार निकल गया है बड्र पीचे वीचे तो सारे के सारे बॉलर्स अब बच जाएंगे इसमें उसने रेड्स पेल यूज कर दिया और यहां पर वो जंप स्पल्ड यूज करेगा या यहां पर उसने जंप स्पल्ड यूज किये आपको पहले लगेगा यार पूरा बेस क्लियर नहीं हो रहे लेकिन उसके बाद में क्वीन और रीच है जो आपको बहुत हैफूल रहेगी क्वीन के आइप में विच के जो स्केलेटन्स है जो आपको बहुत ही मदद करेंगे लास्ट में जो स्केलेटन्स वेकिन के आपको बेस उसने आरां हम से ख्ली है है वीच नहीं और रॉट उसकी है लगद की यह जो आज का थन नमर प्याता है यह रॉक का अटेक सब्सक्राइब गुटकर जो टी एच टैने तो उसने एक बेस पर अटक किया था विट राइमिन आधिंक माइनर अटेक यू कन सी ऑल्सों माइनर अटेक एच टैन विट टी एच टैन बेस रीड करने के बाद उसने पहले मशिन जाने दिया उसके बाद मशिन को पहले यहां तक क्लियर किया और जैसे चीज़ी के टूपस बाहर निकले उसने माइनर डॉप कर दिया है यू कन सी यह आच टावर गया अब यह वाल अब यह गोल्ड स्टोरेज इसके बाद आर्च टावर वाल्ड ओ मॉटर भी गए सो क्लैंट कैसल के टूपस आराम से बाहर निकल गए है अब वो क्लैंट कैसल के टूपस पॉजन से पहले मार देगा फिर माइनर्स ड्रॉप कर देगा तो इस टाइम तो नाव विडाउट एन स्पेंट टाइम इजब्स और माइनर्स और में बाद माइनर्स को कैसे हील करें कहां पर उसके साथ हील और रेट स्पेल रखें तो रेट स्पेल हमेशा टाउनल के पास दीजिए ताकि वह फटाफट उसके आसपास के सारे जो डिफेंस है उसको खतम कर सके यहां पर उसने दूस्तरी हिल्स पेल्स कर दिये आराम से यूज कर दिया और एक हिल्स पर बाके जिससे पता चल गया के पूरा बेस अभी आराम से क्लियर हो जाएगा तो इस इस फोर्थ अटेक ऑफ सवरव गुटकर विट माइनर अटेक एज़ टेस्टेन विट टेस्टेन सवरव गुटकर विट माइनर अटेक्स तो यूज कन उस अलसो इस अटेक्स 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 अगर आपको वीडियो यह पसंद आया तो यार लाइक किजे शेयर किजे मेरी वीडियो कर अर आज का वार्की प्रिपेरेशन भी चालू हुए तो आज की वार्क खत्ब होने के बाद मैं आपको वार्की सिच्टेशन दिखाऊंगा कि कैसे उसने कैसे अटेक्स किया कैसे नहीं नहीं अटेक्स अगर आपको में वीडियो पसंद देते हैं लाइक किजे सब्सक्राइब जिए मेरी चैनल झालू है। आज चालू हुए तया हुए टीखा हुए टीखा हुए...